भारतीय फ़िल्म इतिहास के सबसे महान कलाकारों में से एक दिलीप कुमार को दुखद और भावनात्मक रूप से जटिल पात्रों की उत्कृष्ट स्क्रीन व्याख्या के लिए प्यार से ट्रेजेडी किंग के रूप में जाना जाता है। दिलीप कुमार ने अपनी निर्दोष अभिनय क्षमताओं, गहन भावनात्मक प्रदर्शन और सच्ची त्रासदी को व्यक्त करने की क्षमता के लिए खुद को bollywood में दुखद भागों के उस्ताद के रूप में स्थापित किया। दिलीप कुमार ने अपने अभिनय करियर की शुरुआत 1944 में आई फ़िल्म ज्वार भाटा से की थी। उनका जन्म 11 दिसंबर 1922 को पेशावर, ब्रिटिश भारत, अब पाकिस्तान में हुआ था। उन्होंने जल्दी से अपनी सहज अभिनय क्षमता और कमांडिंग स्क्रीन उपस्थिति के लिए ध्यान आकर्षित किया। दिलीप कुमार अपने दर्शकों के साथ भावनात्मक रूप से जुड़ने की क्षमता के कारण अपने समकालीनों से अलग थे। उन्होंने अपने लचीलेपन का प्रदर्शन करते हुए रोमांटिक लीड और उच्च ऑक्टेन स्थितियों में पात्रों सहित विभिन्न प्रकार की भूमिकाएँ निभाईं, लेकिन यह दुखद नायकों के उनके चित्रण थे, जिन्होंने वास्तव में उन्हें ट्रेजेडी किंग बनाया। दिलीप कुमार द्वारा निभाए गए दुखद चरित्र अपनी प्रामाणिकता, जटिलता और भावनाओं की गहराई के लिए उल्लेखनीय थे। उनके पास सूक्ष्म अभिव्यक्तियों और परिष्कृत प्रदर्शनों के माध्यम से विभिन्न प्रकार की भावनाओं को व्यक्त करने की एक विशेष प्रतिभा थी। दिलीप कुमार ने अंदाज 1949, दीदार 1951 और देवदास 1955 जैसी फ़िल्मों में दिल दहला देने वाली भावनाओं को चित्रित करने की अपनी क्षमता के लिए आलोचकों से प्रशंसा और फ़िल्म प्रेमियों से प्रशंसा प्राप्त की। देवदास में देवदास, दाग 1952 में शंकर और गंगा जमुना 1961 में बिरजू दिलीप कुमार के सबसे स्थायी और प्रतिष्ठित दुखद चित्रणों में से कुछ हैं। उनकी बेजोड़ प्रतिभा और मानवीय भावनाओं की गहरी समझ इन पात्रों में से प्रत्येक में पूर्ण प्रदर्शन पर थी। बिमल रॉय द्वारा निर्देशित कालजयी क्लासिक देवदास में दिलीप कुमार ने दिल टूटने वाले और विनाशकारी देवदास के किरदार को bollywood पर एक स्थायी छाप छोड़ी और अब इसे भारतीय सिनेमा के महानतम प्रदर्शनों में से एक माना जाता है। नितिन बोस निर्देशित फ़िल्म गंगा जमुना में दिलीप कुमार ने सहानुभूति रखने वाले और परेशान डकैत बिरजू का किरदार निभाया था, जो अपराध और न्याय की राह के बीच बंटा हुआ था। उन्हें बिरजू के अपने गतिशील चित्रण के लिए प्रशंसा मिली, जिसने ट्रेजेडी किंग के रूप में उनकी स्थिति को मज़बूत किया। अभिनेताओं की पीढ़ियाँ ट्रेजेडी किंग के रूप में दिलीप कुमार की विरासत से प्रेरित हुई हैं, जिसका भारतीय फ़िल्म पर गहरा प्रभाव पड़ा है। कई कलाकार जो उनके भावनात्मक रूप और पात्रों की गहरी समझ की नकल करना चाहते थे, उन्हें उनके काम में उनसे प्रभावित दिखाया जा सकता है। जबकि दिलीप कुमार की दुखद भूमिकाओं ने लाखों लोगों को प्रेरित किया, उनकी सीमा उदासी से परे थी।
अपने प्रतिष्ठित करियर के दौरान उन्होंने विभिन्न शैलियों में अपनी प्रतिभा का प्रदर्शन किया और पद्म भूषण और दादा साहेब फाल्के पुरस्कार सहित कई पुरस्कार जीते। भारतीय सिनेमा के ट्रेजेडी किंग के रूप में जाने जाने वाले दिलीप कुमार को हमेशा एक महान कलाकार के रूप में माना जाएगा, जिन्होंने अपनी भूमिकाओं को वास्तविक भावना और प्रामाणिकता के साथ प्रभावित किया। अब भी दर्शकों को अभी भी उनके प्रदर्शन और मानवीय भावनाओं की जटिलता को पकड़ने की उनकी क्षमता में बहुत मूल्य मिलता है। इस प्रसिद्ध अभिनेता की निरंतर विरासत, जिनके शिल्प और प्रतिभा ने भारतीय सिनेमा के कैनवास पर एक अमिट छाप छोड़ी, प्रशंसकों और फिल्म प्रेमियों के लिए घर लाई गई है, क्योंकि वे उनकी कालातीत क्लासिक्स देखते हैं।